नमस्कार दोस्तों नमबर है the study of the nature of beauty यानि की प्रकृती की सुन्दरता का अध्यन उसे बोलते हैं A-E-S-T-H-E-T-I-C-S Next 162 A person behind time यहने समय के साथ ना चलने वाला वैक्ती उसे बोलते हैं antiquated A-N-T-I-Q-U-A-T-E-D पुराना वैक्ती Next Leading a life of self-discipline यानि की जो आत्मसायम से जिन्दगी को जीता है उसे बोलते हैं Aseptic A-S-E-P-T-I-C Next आते हैं 164 पर A plant that grows in water यानि वो पाधे जो जल में उकते हैं उसे बोलते हैं Aquatic यानि जलचर A-Q-U-A-T-I-C 165 है Woman who has extra marital relationship उसे बोलते हैं Adultery A-D-U-L-T-E-R-Y Next है 166 number One who believes that nothing can be said about God यानि की सब कुछ भगवान का ना हो वो बोलते हैं Agnostic A-G-N-O-S-T-I-C Agnostic नास्तिक के तोर पर भी आप इसे बोल सकते हैं Next है A place where birds are kept वो जगह जहां पर पक्चियों को रखा जाता है उसे बोलते हैं Aviary A-V-I-A-R-Y Aviary Next है 168 number One appointed by two parties to settle disputes between them यानि कि जो दो वेक्तियों के बीच कोई मद्भेद हो जाते हैं तो जो वेक्ति मद्धेस्त की भूमिका निवाता है उसे बोलते हैं Arbitrator या फिर Mediator A-R-B-I-T-R-A-T-O-R और दूसरा है Mediator M-E-D-I-A-T-O-R Next है Very greedy in eating Hindi की meaning से आप समझ सकते हैं इसको बोलेंगे पेटू जो खाने में बहुत ज़्यादा दिल्चस्पी रखता है उसे बोलते है Voraceous Voraceous V-O-R-A-C-I-O-U-S Next देखे 170 नमबर है Intense dislike or fear of foreigners or strangers याने कि वह वेक्ती या वो जो अंजान लोगों से डरते हैं या विदेशियों से डरते हैं उसे बोलते हैं Xenophobia Z-E-N-O-P-H-O-B-I-A Xenophobia ये आज के वनवर सब्टिटुशन थे जो 161 से 170 थे आपको इन्हें note और याद दोनों करना है अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजेगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद